तो हम आज बात करने वाले कि कल कुन से स्टॉक पर हम ट्रेड कर सकते इसे पाच स्टॉक के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि आप इसमें ट्रेड कर सकते हो कल की लिए हम पहले स्टॉक का नाम है इस वे हैं हम उस पर ट्रेड करेंगे तो आज इसके करेंट प्राइस के अगर बात करें तो चारच साथ चो बीस इसका करन प्राइस था दो रुपे, ढ़ाई रुपे के आसपास इसने पाज रिटन दिया है, लगबख, ढ़ाई रुपे इस टॉक बड़ा था, तो हम बात करें इसके अनलेसिस की है, तो आप देख सकते हो, हमने एक ट्राइंगल बनाया, एक ट्राइंगल में इसने एक ब्रेकाउट दिया है, अब देख सकते हो, एक ट्राइंगल था, इसमें इसकाम कर रहा था, फिर यहाप पर हमें एक ब्रेकाउट मिल गया, तो इह उपर के और रिटेस करके, इहाँ पर रिटेस करके जो officially इसने positionally इस वर्ले ट्रेंगल में वही यह आगे भी काम करेगा यहाँ पर breakout दे दिया है यहाँ पर अगर इसे breakout करता है ट्रेलान जो हमने बनाई है इसे breakout करता है तो यहाँ पर rate करके अच्छा कासा momentum बता सकता है और कल के लिए जो हमारा target रहेंगा और टार्गेट हमारा रहेंगा 430 रुपेगा 430 रुपेगा हमारा कल के लिए टार्गेट रहेंगा तो आते हैं next stock पे मुतुत finance के बारे में तो अच्छा कासा इसमें आज बड़त देखने को मिली है और इसने इस लेवल को break कर दिया अगर हम इस लेवल की बात करें इस लेवल को इसने break कर दिया यहाँ पर तो यह अच्छा कासा उपर की और जा रहा है 1292 पर इसने break किया था और इसका share price अब चल रहा है 1311 था लगभग 45 रुपे आज इसने return दिया है तो हमने किस बेसिस पे उपर का जो अगर आप देखो इसके जो पिछले अगर चार्ट की हम बात करें पिछे अगर जाए मुथुत फाइनस में तो आप देख सकते हापी से rejection मिला था और यह आप पर एक cup and handle जैसा pattern बनते होई देख रहा है और cup and handle pattern जब भी बनता है और अगर breakout मिलता है अच्छा तो उपर क्यों अरे stock जा सकता है तो आप देख सकते हो अच्छा कासा उपर क्यों momentum दे सकता है 1329 तक है 1329 तक है stock easily जा सकता है तो next stock क्यों बात करें तो आप देख सकते हो Tata power के हम बात करेंगे आप इसमें कल sell कर सकते हो Sell क्यों कर सकते हो, क्योंकि हमने एक Break Out बना, हमने एक Triangle बना था, जिसके निचे इसने यह पर एक Break Out दिया है और यहाँ पर रिटेस्ट करके अच्छा कासा नीचे की और आ सकता है और यह नीचे की और आने की इसने ट्राइब भी किया है आज बटे आ नहीं पाया आप देख सकते हो कितना हो फ्यूज केंडल बना था नीचे की और जो शेड़ो बना था एक यह 103 तक गया था तो हमारा जो टारिगेट रहेंगा सेलिंग के लिए नीचे की और का टारिगेट हमारा रहेंगा और अब इसका चल रहा एक 106 रुपेगा तो अच्छा कासा ही नीचे की और कल आ सकता है तो अगले स्टॉक की अगर बात करें तो हम बात करने वाले हैं बड़ा फोन आइडिया के बारे में तो आप देख सकते हैं पर हमने फिछले वीग एक ट्रेंगल बना यहां यहां पर इसने एक यूज़ केंडल बनाई थी रहीं तो इपर जाने के ट्राइ करेंगा अपना जो पिछला लेवल इसका 9 रुपेगा तो यहां तक यहां तक isस करें सकते हैं क्योंकि आप देख सकते हो इसका यहां तक इसने हाई लगा था लगबग नव साड़े नव दास रुपे तक इसका हाई है तो अच्छा कासा हो है उपर की और भी जा सकता है सो next stock की अगर बात करें तो हम PNB के बारे में बात करें गए तो हमने कुछ levels बनाये यहाँ पर इसने कुछ दिन तक यहाँ पर इस zone में काम किया था और यहाँ पर इसे breakout में ला आप देख सकते हो यहाँ पर एक faudto से support करें तो यहाँ पर इसने support क्लिया ऊपर गया फिर यहाँ इसने एक support लिया फिर यह उपर जाने की कुशिश कर रहा है और यहाँ पर support ले सकता है अगर आप इस stock की बात कर तो 42 रुपे इसका चल रहा है तो एक रुपे इसमें गिरावड देखने को कल मिल सकती है यह 42 या 41 रुपे तक यह stock आ सकता 41 से 40 रुपे तक और जैसे यह 40 तक आता है 41 से 40 तक आता है तो आप इसमें बाइंग कर सकते हो जैसे यह 40 तक stock आता है तो यहाँ पर आके रहें सीधा अपना जो next target रहेंगा 44 रुपेज का आराम से हच्शू कर सकता है जो पाच stock थे कल के लिए हमने इनके उपर analysis किया है तो आप इसनको अपनी वाच लिस्ट म एट कर सकता हो सब्सक्राइब कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना ठेंक यू